हेलो फ्रेंड्स YouTube चैनल PHP ट्रेंडिंग बाइड डेवलोपर में आपका एगवार फेसेश हो रहते हैं फ्रेंड्स आज हम डिसकस करेंगे PHP के इंदर एक्वल एंड ट्रेपल एक्वल के बारे में बेसिक डिफरेंस है PHP के इंदर डिफरेंस बिट्विन इक्वल एंडर ट्रेपल एक्वल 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 के बारे में बेसिक डिफरेंस के आए फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं इसके डिफरेंस के बारे में PHP के अंदर जो equal है जो triple equal है ठीक है PHP के अंदर equal equal to operator है ठीक यह क्या काम करता है कि variable 1 and variable 2 double equal variable 1 variable 2 की value को check करता है कि variable 1 के अंदर जो value है वो variable 2 के बराबर हुना ची यह होता है equal to operator equal to means left hand side की value and right hand side की value क्या होना ची equal होना ची equal होते समय यह कभी भी यह checkने करता है कि यह value यह दोनों जो variable है इनके data type क्या है दोनों के data type अलग हो तो भी equal to operator के करेगा काम करेगा and triple equal to में क्या होता है कि variable 1 triple equal to variable 2 variable 1 value variable 2 के बराबर होना चीए but इस case में इसके data type भी चेक होती है कि variable 1 का जो data type है वो और variable 2 का data type दोनों equal है या नहीं है दोनों equal होंगे बट दोनों के data type भी equal होंगे तो condition true होगी otherwise क्या होज़े condition false हो जाएगी but equal to के case में के बराबर value मेटल करती है कि दोनों के value equal है या नहीं है इसमे value check करेगा both side ठीक है इसमें triple equal में value and data type must be check दोनों must be true दोनों के होना चीए true होना चीए तभी इसका output के आएगा true otherwise के आएगा false और इसमें दोनों साइट के चेक करेगा value check both side दोनों के value equal होना चीए यहाँ भी value check होगी बड़ यहाँ पे value के साथ साथ में के चेक करेगा उसके data time भी ओके फ्रेंड्स मैं आपको छोटा सा program बना के बचाता हूँ उस program से आपको इसी लिए आप इस बारे में समझ सकते हैं कि double equal and triple equal का basic difference क्या है तो फ्रेंड्स हम स्टार्ट करते हैं इसका program हमने यहाँ पे दो variable बना लिए a equal to 10 ओके and b equal to 20 मैंने यहाँ पे condition लगा दी dollar a equal equal to dollar b dollar a की value कितनी है dollar a की value कितनी है 10 dollar b की value कितनी है 20 दोनों को यदि अगर मैं echo करता हूँ तो दोनों condition यह condition हो गई अपनी a equal equal to b यह condition हो गई condition कौन से हो गई a equal equal to b इसमें क्या होगा a equal equal to b मतलब condition क्या है true है क्यों तो a की value कितनी है 10 और b की value कितनी है 10 तो 10 equal to 10 10 10 के बराबर है तो condition क्या हो जाएगी यहाँ पे 2 हो जाएगी इस प्रोग्राम को यह दिएकर आपको रन करना है तो आप सबसे पर लिए ब्राउजर उपन करें ब्राउजर पर ब्राउजर उपन करें ब्राउजर पर यहां पर लिखें लोकल होस्ट लेशू फोल्डर का नाम प्रोकल होस्ट स्लेशू होल्डर का नाम है हैं अपने प्रोग्राम के इस्थाम से बनाया है यहां पर प्रोग्राम के इस्ताउं से बनाया है कि मैंने बी की विल्ली को डवल कोटस पर डिफाइन कर दिया तो डवल कोटस मिन्स क्या होता है इस्टिंग और ये क्या है यहां पर A की विल्यू कितनी है 10 और B की विल्यू डबल कोर्स में कितनी है 10 तो A integer है जबकि B की विल्यू चेक करता है A की विल्यू कितनी है 10 तो 10 10 के बराबर होगा तो कंडिशन क्या होगी ट्रू कंडिशन ट्रू होगी तो आउपूट क्या शो करेगा यहां पर 1 ऑके बट यह दी अगर मैंने डबल इक्वल की जगह पर मैंने ट्रीपल इक्वल लगा जया तो ट्रीपल इक्वल हमेशा यह चेक करता है कि A की जो विल्यू है 10 उसका डाटा टाइप क्या है इंटीजर एंड बी की जो विल्यू है 10 बट इसका डाटा टाइप क्या है इस तेंग यह डबल पोर्स के अंदर है और यह सिंपल इंटीजर विल्यू है तो यह A की विल्यू 10 ट्रीपल इक्वल यह चेक करेगा कि A की जो विल्यू है B की विल्यू के बराबर होना चीए होगी अपने फॉल्स अब A की value कितनी है 10 इस type का variable है integer, B की value कितनी है 10 इस type का variable है integer, तो दोनों की condition भी true है, दोनों की data type भी same है, तो दोनों की value भी same है, तो उसका output के show जाएगा 1, तो ये था basic difference double equal and triple equal के बारे में, double equal में value चेक करता है lucky data type, but triple equal में value की साथ साथ में data type भी के बना चीए, same मुना चीए, तो ये था basic difference double equal and triple equal के बारे में, ओके friends, हम हमारे next YouTube channel में PHP control statement के बारे में, बताएंगे के PHP के अंदर control statement क्या क्या होते हैं, और कैसे हम इसका use करते हैं, ओके friends, ये दिये अगर आपको हमारे YouTube channel के माध्यम से कुछ चीज दिखने को मिलती हैं, तो प्लिस आप हमारे channel को subscribe करें and share करें, okay, thank you so much.